बर्टेंड मॉजल बर्टेंड मॉजल बर्टेंड मुलतप एक फ्रेंच गड़ता के थे जिन्हों ने कुर्णों के डूलो पॉली मॉजल की अलोचना की और अल्गो पॉली मार्केट के संबंध में एक वैकेलपिक मॉजल प्रस्तुत किया बर्टेंड ने अपने इस माजल को वर्ष 1983 में प्रस्तुत किया बर्टेंड माजल इस मानताप आधारित है कि ओलिगो पॉली मार्केट में फर्म यह मानती है कि उनका प्रतिद्वन्दी फर्म अपनी कीमतों में कोई परिवर्तन नहीं लाएगी जब कि जब पहली फर्म अपनी कीमतों को परिवर्तित करें बाजार में इस्थित दोनों फर्म एक ही मांग वक्र का सामना करती है और दोनों के उद्दिश अपने लाब को मैक्सिमम करना होता है कूर्णों और बर्टन के माजल में मुख भेद इस बात की है कि जहां कूर्णों के माजल में फर्म यह मान कर चलती है कि दूसरे फर्म अपने उत्पादन की मातरा को इस्थिर रखेगी वहीं बर्टेंड के माजल में यह है की प्रतदुन्दी फर्म अपनी कीमतों को इस्थर रखेगी कुर्णों में उत्पादन इस्थर रखेगी मानकर चलते हैं और बर्टेंड कीमतों को इस्थर मानकर चलते हैं बाकी सब मानिताएं सेम ही हैं एजम्सन कुर्णो को माजल के बराबर ही है समान ही है कुर्णो को माजल मैं अपलोड कर दिया हूँ आप सभी के लिए वहाँ पे देखकर एजम्सन को देख लेना इन मानिताओं के बाद बैल्टिंड माजल को डियूलो पॉली मार्केट में रेक्शन कर्व की सहायता से प्रदरशिद ठीड है किया जा सकता है बैल्टिंड के सिधान्द के रेक्शन कर्व लाभ समलाभ बकरो की सहायता से निर्मित किया जाता है जो convex to the origin है ठीड है माना दो फर्मे ए तथा बी हैं, वह किसी बाजार में अपने उत्पादन का विक्रे कर रही हैं, ठीक है, विक्रे कर रही हैं, माना फर्मे ए बाजार में पहले प्रवेस करती है, तो ऐसे में अपने लाव को अधिक्तम करने के लिए वह एकाधिकारी मुल्य निधारित करेगी अब मान लीजिए फर्म भी बाजार में परिवेस करती है और यह मानते हुए कि फर्म ए अपनी कीमतों में कोई परिवर्टन नहीं लाएगी फर्म ए से कम कीमतों का निर्धारा बाजार में करती है फर्म A से कम कीमतों का निर्धार में करती है फर्म B द्वारा कम कीमत रखने पर उसकी विक्री में वृद्धी होती है अताब फर्म A अगले चरण में अपनी कीमतों को फर्म B से कम कर देगी इस प्रकार दोनों फर्म के बीच कीमत युद्ध होता है और अंत में कीमत उस बिंदु पर आ जाता है या निर्धारित होता है जहां पर लागत के बराबर हो जहां किसी प्रोड़क का उत्पादन लागत जितना हो कीमत भी उतनी हो जाती है लाश्ट में इसी क्रिया और प्रत्किरिया के अधार पर फर्म A के प्रत्किरिया वक्र का निर्माण किया जा सकता है ठीक है फर्म A का प्रत्किरिया वक्र ये देखिए फर्म A का ये रियक्शन करव है ठीक है प्राइस आप A है ठीक है जो ये फर्म A के वस्तुव का प्राइस है ये फर्म B के का प्राइस जो था यहां था ठीक अब पी-ए का प्राइस देखिए यहां था फिर दिर दिर आप दो कम होते होते कहां आगे एकदम नियुनतम मस्तर प्यागे जहां पर लागत की बराबर हो गया है। उप्युक्त चित्र में उप्युक्त चित्र में Y-axis पर फर्म V की कीमत है तथा X-axis पर फर्म A की कीमत प्रदर्शित की गई है। Pi A, Pi A2 तथा Pi A3 विभिन समलाव वक्र हैं। ठीक है। यह फर्म A बाजार में पहले प्रवेश करती है तो समलाव वक्र उसकी कीमत अच्छी की तरब जुका रहेगा। कीमत का निर्धारन लागत के अस्तर पर होता है। इसी के निम्तम बिन्द को मिलाने वाली वक्र द्वारा फर्म A की प्रतिक्रिया वक्र का निर्धारन होता है। इसी तरह फर्म B की प्रतिक्रिया वक्र का निर्धारन किया जा सकता है। फर्म B का प्रतिक्रिया वक्र देख लीजिए आप। यह फर्म B का कीमत इधर दिखाये गया है फर्म A का कीमत इधर दिखाये गया है। ठीक यह रियक्शन करव है फर्म भी का ठीक है यहाँ किलूबिरियम पे ठीक है यह है फर्म भी यदि फर्म भी बाजार में पहले प्रवेस करती है तो वह अपनी कीमत एकाधिकारी मुल्ग के बराबर रखेगी इसके बाद फर्म भी बाजार में आती है और फर्म भी के कीमत की तुलना में कम कीमत निधारिद करती है दोनों के बीच पुना कीमत का युद्ध होता है ठीक है अंत में कीमत लागत के बराबर हो जाती है उच्पादन लागत के बराबर कीमत को रख दिया जाता है और फिर ए फर्म A को प्रत्किरिया अवक्र, फर्म B की प्रत्किरिया वक्र को काट्टी है, उसी विंधु पर, बल्टेंड माजल का संतुलन निर्धारित होता है, जहां A और B की प्रत्किरिया वक्र आपस में कट्टी है, यहां पर काट नहीं है यहां एकलूबीरियम की अवस्था में आ जाएंगे और यहीं पर आपका संतुलन की अवस्था हो जाएगी जहां दोनों प्रतक्रिया वर्क आपस में काटेंगी 45 डिग्री का ठीक है कोण बनेगा वहीं पर आपका हो जाएगा रेखा चित्र में वाई एक्सस पे ठीक है फर्म बी के कीमत और एक्सस पे फर्म एक कीमत निर्धारित की गई है रेखा ओ जेट समान वित्राण रेखा है ठीक ओ जेट जो रेखा थी जो 45 डिग्राण पर खीची गई है यहां फर्म एक कीमत पी ए है और फर्म बी कीमत पी बी है के बराबर होती है ठीक है अलोचना देख लिए बर्टेंट माजल की इस धान्त में भी फर्म सुभाव से सरल है ठीक है और अपने पिछले अन्भूगों को ध्यान में नहीं रखती है फर्मों द्वारा अपने लाब को अधिक्तम करने का प्रयास किया जाता है परंत दोग का संयुक्त लाब अधिक्तम नहीं होता है यह से धान्त एक बंद माजल पर अधारी थे जहां पर नई फर्मों का प्रवेश संभव नहीं है वास्तों में बर्टेंट माजल कुर्णो माजल का एक विकल्प है जहां कुर्णो माजल उत्पादन की मात्रा को अधार बनाया है तो बर्टेंट माजल में कीमत को अधार ब तब तक के लिए धन्यवाद